हेलो दोस्तों, मैं उपेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल UK Tutorial में। आज का मेरा टॉपिक है दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन से लेकर के आज़ादी तक झारखंड में जो भी गतिविधियां रही है, जहां से प्रश्न बनते हैं उसको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो भारत छोड़ो आंदोलन जो 1942 ईस्वी में प्रारंभ होता है और उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में हमारा देश आज़ाद होता है। इसके दौरान झारखंड में क्रांतिकारियों की गतिविधि से संबंधित जो प्रश्न पूछेंगे उसको हम लोग ऑब्जेक्टिव के रूप में वन बाय वन सॉल्व करेंगे। तो पहला प्रश्न है कि निम्न से कौन महिला भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान पलामू में सक्रिय रही? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों कुमारी राजेश्वरी सरोज दास ने पलामू में सक्रिय रही थी। इसका आंसर ए सही है। वही अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के प्रारंभ होते ही झारखंड के किस नेता को अंग्रेजों द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया था? तो अंग्रेजों द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया था दोस्तों सुखलाल सिंह को। इसका आंसर यहाँ पर बी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान झारखंड के रामनारायण सिंह एवं सुखलाल सिंह को किस तिथि को गिरफ्तार किया गया था? तो दोनों क्रांतिकारी रामनारायण सिंह और सुखलाल सिंह को कब गिरफ्तार किया गया था? तो इसको गिरफ्तार किया गया था दोस्तों 10 अगस्त 1942 को। इसका आंसर सी राइट हो जाएगा। वहीं अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान झारखंड में गिरफ्तार रामनारायण सिंह, सुखलाल सिंह कहाँ के नेता थे? तो रामनारायण सिंह और सुखलाल सिंह दोस्तों दोनों थे हजारीबाग के नेता थे। इसका आंसर यहाँ पर डी राइट हो जाएगा। वही अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान झारखंड से गिरफ्तार नेता रामनारायण सिंह एवं सुखलाल सिंह को किस जेल में रखा गया था? ये दोनों को रखा गया था दोस्तों हजारीबाग जेल में रखा गया था। इसका आंसर ए राइट हो जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जापला के मजदूरों ने निम्न में से किसके नेतृत्व में हड़ताल रखी थी? तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जापला, जैसे कि हम लोग जानते हैं सीमेंट फैक्ट्री है दोस्तों, वहाँ के मजदूरों ने हड़ताल रखी थी और हड़तालकारियों में नेतृत्व करता थे मिथिलेश कुमार सिन्हा थे। इसका आंसर यहाँ पर सी राइट हो जाएगा। वहीं अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान निम्न में से किसके नेतृत्व में सिपाहियों ने जमशेदपुर में विद्रोह कर दिया था? तो सिपाहियों ने जो जमशेदपुर में विद्रोह किया था उसका भी नेतृत्व करता थे दोस्तों मिथिलेश कुमार सिन्हा जी ही थे। यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी राइट। वही अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान निम्न में से किसके नेतृत्व में देवघर में जुलूस निकाला गया था?
तो देवघर में जुलूस निकाला गया था दोस्तों विनोदानंद झा के नेतृत्व में। इसका आंसर यहाँ पर बी राइट हो जाएगा। वही अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान निम्न में से किसके नेतृत्व में झारखंड की महिलाओं ने भी इस आंदोलन में बढ़ चढ़कर भाग लिया था? तो नेतृत्व करता थे दोस्तों सरल सरस्वती देवी। सरस्वती देवी के नेतृत्व में झारखंड की महिलाओं ने भी इस आंदोलन में बढ़ चढ़कर भाग लिया। वहीं अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान सरस्वती देवी के नेतृत्व में निम्न से किस स्थान पर एक विशाल जुलूस निकाला गया? तो जुलूस निकाला गया था दोस्तों हजारीबाग में। इसका आंसर बी राइट हो जाएगा। वहीं अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान हजारीबाग में जुलूस निकालने हेतु सरस्वती देवी को किस तिथि को अंग्रेजों द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया था? तो जब जुलूस निकाली सरस्वती देवी तो उनको गिरफ्तार किया गया, वो तिथि कौन सा था? वो तिथि था दोस्तों 11 अगस्त 1942 को। इसका आंसर सी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान पलामू में निम्न में से किसके नेतृत्व में महिलाओं ने अपनी भागीदारी सुनिश्चित की? तो नेतृत्व करता थे दोस्तों कुमारी राजेश्वरी सरोज दास। इसका आंसर बी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान निम्न में से किसके नेतृत्व में दुमका में विशाल जुलूस का आयोजन किया गया था? तो जो दुमका में जुलूस निकाला गया था दोस्तों, वहाँ पर देखें तो जयवंती देवी और प्रेमा देवी ये दोनों के नेतृत्व करता थे। तो उपरोक्त यहाँ पर देखें डी दोनों सही है, बी एंड सी दोनों सही है। वही अगला प्रश्न है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जमवंती देवी और प्रेमा देवी के नेतृत्व में किस तिथि को दुमका विशाल जुलूस का आयोजन किया गया था? तो जुलूस का विशाल जुलूस जो निकाला गया था दोस्तों वो था 19 अगस्त 1942। इसका आंसर डी सही हो जाएगा। वहीं अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान संथाल परगना क्षेत्र में निम्न में से किस महिला नेता को पुलिस ने गोली मार दी थी? तो संथाल परगना क्षेत्र में महिला नेता को गोली मारा गया था, वो महिला नेता का नाम था बिरजी देवी। यहाँ पर ए राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत के किस क्षेत्र में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समानांतर सरकार का गठन किया गया था? तो झारखंड के किस क्षेत्र में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समानांतर सरकार का गठन किया गया था?
तो ये क्षेत्र था दोस्तों देवघर, इसका आंसर बी हो जाएगा, सरवन देवघर में गठन किया गया था समानांतर सरकार की। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि और जगह पश्चिम बंगाल हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, ये सब जगह में भी समानांतर सरकार का गठन किया गया था। अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयप्रकाश नारायण झारखंड के किस जेल से अपने साथियों के साथ फरार हो गए थे? तो झारखंड में जयप्रकाश नारायण जी हजारीबाग जेल में बंदी थे और यहाँ पर अपने साथियों के साथ फरार हो गए थे। वही अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयप्रकाश नारायण निम्न से किस तिथि को हजारीबाग जेल से अपने साथियों के साथ फरार हो गए थे? वो तिथि पूछ रहा है दोस्तों, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, आप याद रखिएगा। तो तिथि था दोस्तों 9 नवंबर 1942 को फरार हुए थे, इसका आंसर डी राइट हो जाएगा। वही अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयप्रकाश नारायण के साथ हजारीबाग जेल से फरार होने वाले नेताओं में से कौन शामिल नहीं थे? तो लोग पांच दोस्त थे जो फरार हुए थे, उनमें से एक जो थे वो नहीं थे, इनमें चुनना है। तो शालिग्राम सिंह एवं गुलाबी सोनारे थे। वही रामानंद मिश्रा एवं सूरज नारायण सिंह ये भी थे और योगेंद्र शुक्ला ये भी थे। यहाँ पर देख सकते हैं डी हो जाएगा दोस्तों, रामावतार शुक्ला ये नहीं थे, इसका आंसर डी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस जिले के ताना भक्तों ने भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लिया था? मतलब किस जिले के ताना भक्तों ने भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लिया था? किस जिले से बोलना चाहिए दोस्तों, यहाँ क्वेश्चन प्रिंटिंग मिस्टेक है। तो किस जिले से? तो रांची जिले से। इस यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी। वहीं अगला प्रश्न है दोस्तों कि ताना भक्तों ने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 18 अगस्त 1942 को निम्न में से किस थाने को जला दिया था? तो टाना भक्तों ने दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 18 अगस्त 1942 को निम्न से किस थाने को जला दिया था? तो जलाया था दोस्तों विशुनपुर थाने को। इसका आंसर हो जाएगा सी राइट। अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान निम्न में से किस तिथि को ब्रिटिश सरकार के द्वारा डाल्टनगंज स्थित कांग्रेस कार्यालय पर कब्जा कर लिया गया था? जो डाल्टनगंज में कांग्रेस कार्यालय था उनको कब्जा कर लिया गया था, वो तिथि पूछा जा रहा है दोस्तों। तो तिथि था 10 अगस्त 1942 को। इसका आंसर यहाँ पर सी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस व्यक्ति ने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जमशेदपुर में 60 सदस्यों के इकलाबी सिपाही दल का गठन किया था?
तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों रामानंद तिवारी जी ने किए थे। इसका आंसर हो जाएगा ए सही कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जमशेदपुर में 60 सदस्यों को इनकलाबी सिपाही दल का गठन रामानंद तिवारी जी ने किए थे। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस व्यक्ति को भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान गुमला थाना में झंडा फहराने के दौरान गिरफ्तार कर लिया गया था? तो गुमला थाना में झंडा फहराने के दौरान गिरफ्तार करने वाले व्यक्ति का नाम पूछा जा रहा है दोस्तों, किस व्यक्ति ने गिरफ्तारी हुई थी? तो इसका हो गया था दोस्तों गणपत खंडेलवाल और देवेंद्र कुमार, ये दोनों व्यक्ति का हुआ था दोस्तों। तो इसका आंसर यहाँ पर देखिए ए और बी दोनों राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है 11 अगस्त 1942 को निम्न में से किस व्यक्ति को भिखना पहाड़ी से गिरफ्तार किया गया था? तो यहाँ पर भिखना पहाड़ी से गिरफ्तार हुए व्यक्ति थे विनोदानंद झा जी। इसका आंसर बी हो जाएगा। 11 अगस्त 1942 को भिखना पहाड़ी से गिरफ्तार किया गया था विनोदानंद झा जी को। वही अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान विनोदानंद झा को गिरफ्तार कर किस जेल में रखा गया था? तो इनको गिरफ्तार करके कहाँ रखा गया था दोस्तों? इसका था भागलपुर जेल में रखा गया था। इसका आंसर बी हो जाएगा राइट। अगला प्रश्न है दोस्तों कि दुमका में भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो दुमका में भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व करने वाले थे कृष्णा प्रसाद। इसका आंसर ये राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान दुमका में कृष्णा प्रसाद के नेतृत्व में से किस जब्ते का गठन किया गया था? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों पहाड़िया जब्ता। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान दुमका में कृष्णा प्रसाद के नेतृत्व में पहाड़िया जब्ता का गठन किया गया था। अगला प्रश्न है भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान दुमका में कृष्ण प्रसाद के नेतृत्व में गठित पहाड़िया जब्ता कितने भागों में विभाजित था? तो पहाड़िया जो जब्ता था दोस्तों कितने भागों में विभाजित था? ये पांच भागों में विभाजित था। इसका आंसर डी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान रांची में निम्न में से किसके ने किस नेता ने सक्रिय भूमिका निभाई?
भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान रांची में निम्न में से किस नेता ने सक्रिय भूमिका निभाई? तो निभाने वाले थे वमन दास गुप्ता और केशव दास गुप्ता, ये दोनों व्यक्ति थे। इसका आंसर ए राइट हो जाएगा। वहीं अगला प्रश्न है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 26 अगस्त 1942 को देवघर में निम्न में से किस व्यक्ति की गोली लगने के कारण उसकी मृत्यु हो गई थी? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों अशरफी लाल। इसका आंसर बी राइट हो जाएगा कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 16 अगस्त 1942 को देवघर में अशरफी लाल को गोली लगने से मृत्यु हो जाती है। अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान देवघर से निम्नलिखित कौन सी पत्रिका का संपादन किया गया? तो देवघर से जो पत्रिका का संपादन हुआ था दोस्तों वो था साइक्लोस्टाइल बुलेटिन। इसका आंसर बी हो जाएगा राइट, साइक्लोस्टाइन बुलेटिन। अगला प्रश्न है दोस्तों कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान देवघर से साइक्लोस्टाइपिन बुलेटिन नामक पत्रिका का संपादन किस व्यक्ति ने किया था? इस पत्रिका का संपादन पूछ रहा दोस्तों किस व्यक्ति ने किया था? इस पत्रिका का संपादन किया था दोस्तों हरिराम गुटगुलिया। इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी दोस्तों। वही अगला प्रश्न है, जामताड़ा में भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो जामताड़ा में भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया था सत्यकाली बाबू ने। इसका आंसर ये हो जाएगा राइट। वही अगला प्रश्न है दोस्तों, झारखंड में जामताड़ा में खून एवं आंसू नामक इश्तेहार के माध्यम से किसने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रसार किया? तो खून एवं आंसू नामक इश्तिहार से किसने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रचार किया था, उस व्यक्ति का नाम पूछ रहा है दोस्तों, तो थे नरसिंह राव। इसका आंसर बी राइट हो जाएगा। वही अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान गोड्डा जिले में निम्न में से किस डॉक्टर ने घायल स्वतंत्रता सेनानी का उपचार किया था? तो गोड्डा जिले में किस डॉक्टर ने घायल स्वतंत्रता सेनानी का उपचार किया था? डॉक्टर नलिनाक्ष मंडल ने। इसका आंसर हो जाएगा बी दोस्तों कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान गोड्डा जिले में से किस डॉक्टर ने, तो डॉक्टर का नाम है डॉक्टर नलीलान नलिनाक्ष मंडल ने घायल स्वतंत्रता सेनानियों का उपचार किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान झारखंड के किस जिले के आदिवासियों ने हाट कर देना बंद कर दिया था? हाट कर से तात्पर्य है दोस्तों बाजार कर, बाजार कर देना बंद कर दिया था किस जिला के निवासियों ने?
ये सिंहभूम जिला के निवासियों ने हाट कर देना बंद कर दिया था। इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान झारखंड के निम्न में से किस नेता को सबसे अंत में गिरफ्तार किया गया था? तो सबसे अंत में गिरफ्तार होने वाले व्यक्ति थे वाचस्पति त्रिपाठी जी थे। इसका आंसर हो जाएगा ए राइट। अगला प्रश्न दोस्तों, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान पलामू के जापला फैक्ट्री में मजदूरों ने में से किसकी प्रेरणा से हड़ताल की थी? ये क्वेश्चन को अभी बताया था दोस्तों, इससे पहले भी क्वेश्चन आया था तो उसमें जपला फैक्ट्री का उल्लेख नहीं था। तो जपला फैक्ट्री में हड़ताल करने में उसका नेतृत्व करता थे दोस्तों मिथिलेश कुमार सिन्हा जी थे। इसका आंसर ए राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों को भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ब्रिटिश सरकार द्वारा डाल्टनगंज में कांग्रेस के कार्यालय को अपने कब्जे में लिया गया, वो किस तारीख को लिया गया था पूछा जा रहा है दोस्तों। तो ये लिया गया था 10 अगस्त को। ये सब रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों। वहीं अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान निम्न में से वर्तमान के किस जिले में स्थित नदिया उच्च विद्यालय के छात्रों के द्वारा राष्ट्रीय झंडा फहराया गया था? नदिया उच्च विद्यालय में छात्रों के द्वारा राष्ट्रीय झंडा फहराया गया था। तो दोस्त जिला पूछ रहा है तो जिला है दोस्तों लोहरदगा जिला। इसका आंसर डी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इनमें से किस तिथि को ताना भक्तों ने एक समूह के द्वारा बिशनपुर थाना को आग के हवाले कर दिया गया था? तो किस तिथि को दोस्तों ताना भक्तों ने एक समूह द्वारा बिशनपुर थाने में आग के हवाले कर दिया था? वो तिथि था दोस्तों 18 अगस्त 1942। इसका आंसर बी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इनमें से किस व्यक्ति ने व्यक्ति को गुमला थाना में झंडा फहराते समय गिरफ्तार कर लिया गया था? तो गुमला थाना में झंडा फहराते समय गिरफ्तार किया गया था दोस्तों गंगा महाराज जी को। तो इसका आंसर ए राइट हो जाएगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों। अच्छा लगा हो तो स्टडी रिलेटिव ग्रुप में शेयर जरूर कीजिएगा। इसके बाद हमारा इलेवेंथ जो टॉपिक था दोस्तों ख़त्म हो गया है। आज कल हमारा स्टार्ट होगा अगला टॉपिक होगा दोस्तों चैप्टर नंबर बारह। बारह में झारखंड में जनजातीय विद्रोह हैं, जैसे ढाल विद्रोह, चुआड़ विद्रोह, चेरो विद्रोह, खरवार विद्रोह, ये सब चीज़ों के विषय में हम लोग जानेंगे, जहाँ से प्रश्न सबसे ज़्यादा बनते हैं। और thank you दोस्तों, अब मेरे साथ बने रहिए। जय हिंद, जोहार झारखंड।